Hello students, welcome to our YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे fundamental rights के बारे में। देखिए, जो हमारे पास एग्जाम की डिमांड है उसके अकॉर्डिंग आपको सिर्फ बेसिक्स पता होने चाहिए, तो उन्हीं बेसिक्स को आज हम डिस्कस करेंगे। लेकिन लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको अपने कुछ इनिशिएटिव्स के बारे में बता दूं जो हमारे पास morning to evening ongoing है। तो हमारी शुरुआत सुबह करंट अफेयर से होती है और शाम को हमारे पास पंजाब प्रिंसिपल रिवीजन क्लास जो है वो ऑन गोइंग है। तो कई सारे इनिशिएटिव्स हमारे ऑन गोइंग है जिसमें हम वेरियस गवर्नमेंट एग्जाम्स को यहाँ पर कैसे क्रैक करना है उसके लिए टीच कर रहे हैं। तो आप इनको अपने फ्रेंड्स और बाकी लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे fundamental rights के बारे में। तो जब हम fundamental rights यानी कि मौलिक अधिकार, तो they are mention in the part third of the Indian constitution. संविधान के पार्ट थर्ड में इनको मेंशन किया गया है। देखिए, अब बहुत इंपॉर्टेंट बात, ये हमारे पास बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन, बिना किसी पक्षपात के सबको अवेलेबल कराए जाएंगे जितने भी इंडियन सिटीजन हैं। ठीक है, जो भी इंडियन सिटीजन हैं उनको बिना किसी पक्षपात के ये सब राइट जो है अवेलेबल कराए जाएंगे। कुछ ऐसे fundamental rights भी हैं जो फॉरेन सिटीजन्स को भी अवेलेबल कराए जाएंगे, लेकिन मेनली uh, हमारे पास अगर हम बात करें, they are subjected to the Indian only. ठीक है, और इनकी गारंटी कौन लेता है? हाँ जी, कॉन्स्टिट्यूशन। अगर आपसे पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि फंडामेंटल राइट का गारंटर कौन है, तो आपने याद रखना है कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान ही fundamental rights का गारंटर है। अब अगर कुछ बात करें fundamental rights को लेकर, they are not sacrosanct. Sacrosanct का मतलब कि जो पवित्र होता है, जिनके खिलाफ आप कुछ नहीं कर सकते, उनको बोलते हैं सैक्रोसेंट। लेकिन fundamental rights के खिलाफ अगर सरकार चाहे तो इनको कुछ हद तक लिमिटेड कर सकती है, इनको हमारे पास संविधान से हटा भी सकती है। ठीक है, जब हमारे पास इमरजेंसी लगती है जैसा कि, तो सारे fundamental rights जो है सस्पेंड रहेंगे except two fundamental rights that is mention in the article 20 and 21। इन दो fundamental rights को छोड़कर बाकी सभी fundamental rights जो हैं वो हमारे पास सस्पेंड रहेंगे। ठीक है, और हमारे पास they can be restricted during the martial law. अब क्वेश्चन उठता है हमारे लिए कि कितने फंडामेंटल राइट हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हमारे पास टोटल अभी अगर हम बात करें छह fundamental rights, there are total six fundamental rights. लेकिन जब संविधान बना था, जब संविधान हमारे पास लागू हुआ था, तो there are seven fundamental rights, और उनमें से एक था राइट टू प्रॉपर्टी, जिसको बाद में आगे चलकर रिपील कर लिया गया, तो सेवन में से ये रह गए छह। तो राइट टू प्रॉपर्टी अब आपका एक लीगल राइट है, ठीक है, ये याद रखिएगा। अब वो एक फंडामेंटल राइट नहीं है। तो फंडामेंटल राइट हमारे पास कुछ इस प्रकार से है। सबसे पहला फंडामेंटल राइट है राइट टू इक्वालिटी, जिसके लिए आर्टिकल 14 टू 18 हमारे पास काम करते हैं। Right to freedom article 19 to 22, right against exploitation, शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 और 24, right against freedom of religion, धर्म, धर्म को लेकर हमारे पास जो फ्रीडम दी गई है, that's why there is, uh, Secular character of our constitution, cultural and educational right article 29 30, right to constitutional remedies article 32। So these are the fundamental rights mention in our constitution. Okay, चलिए जी, अब इन्हीं को थोड़ा सा हम बेसिक इनका आइडिया लेने की कोशिश करते हैं। दो पार्ट्स में हम fundamental rights को कवर करेंगे, आज पहला पार्ट हम कवर कर रहे हैं। तो अगर हम बात करें आर्टिकल 12 की, देखिए फंडामेंटल राइट जो है वो शुरू हो जाते हैं आर्टिकल नंबर 12 से, ठीक है। तो अगर हम बात करें आर्टिकल 12 की, तो इसमें स्टेट की डेफिनेशन दी गई है, क्योंकि बार-बार हमारे पास एक शब्द का प्रयोग होगा जब हम fundamental rights को पढ़ेंगे, that is state, कि स्टेट ये नहीं करेगी, स्टेट ये नहीं करेगी, स्टेट ऐसा नहीं करेगी। लेकिन स्टेट है क्या? तो क्या किसी पर्टिकुलर राज्य की बात हो रही है? तो नहीं। तो जब हम स्टेट की बात करते हैं तो आर्टिकल 12 स्टेट को एक्सप्लेन कर रहा है, जिसमें केंद्र सरकार यानी कि यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और जो हमारे पास ऐसी अथॉरिटीज जिनको हमारे पास गवर्नमेंट के फंड्स के थ्रू मैनेज किया जाता है या जिसमें गवर्नमेंट मेजोरिटी शेयर होल्डर है, जैसे एलआईसी है, एनटीपीसी है, ये सब हमारे पास फॉल करते हैं under the definition of state, और इनको आप चैलेंज कर सकते हो in the court for the violation of fundamental right. अगर इनमें से भी स्टेट के अंदर किसी ने भी आपके फंडामेंटल राइट की वॉयलेशन की है तो डायरेक्टली आप उसको चैलेंज कर सकते हो in the court of law. हाँ जी, क्लियर? तो I guess यहाँ पे आपको ये चीज की क्लैरिटी हो गई होगी। चलिए जी, आगे बात करते हैं हमारे पास, आगे चलते हैं। तो अगर हम आगे बात करें स्टूडेंट, यहाँ पर आर्टिकल 13 क्या बोलता है? What article 13 से? आर्टिकल 13 हमारे पास बात करता है कि हमारे पास जो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जो लॉ जाएँगे वो इनकंसिस्टेंट हो जाएँगे। मतलब कि अगर स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट ने, मेरी बात ध्यान सुनना, स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई भी ऐसा कानून बनाया जो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जाएगा, जो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जाएगा, उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। That should be, shall be declared as void. तो इसमें दो हमारे पास डॉक्ट्रिन आते हैं, doctrine of severability and doctrine of eclipse, जो बेसिकली फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए हमारे पास यहाँ पर बिठाए गए हैं। एक तरह से इनको इंट्रोड्यूस करने का ऑब्जेक्टिव यही था कि फंडामेंटल राइट्स को किसी तरह से प्रोटेक्शन दी जाए। तो यहाँ पर आप इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए कि डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी और डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स एक तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, प्रोटेक्शन हमारे पास देते हैं किसको? फंडामेंटल राइट्स को, क्योंकि नहीं तो स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है, ऐसे कानून बना सकती है जो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट जाएँ और फंडामेंटल राइट की इंपॉर्टेंस को खत्म कर दें। तो यहाँ पर एक चीज कही गई कि ऐसा कोई भी कानून जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट होगा तो वो उसको ऑटोमेटिकली हम खारिज कर दिया जाएगा, उसको खारिज कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 13 हमें बताता है। उसके बाद अगर हम बात करें आर्टिकल नंबर 14 टू 18 यानी कि राइट टू इक्वालिटी की, तो यहाँ पर आप देखिएगा सबसे पहले हमारे पास आता है equality before the law and equal protection of the law, यानी कि इस कानून की नजर में सब लोग समान हैं, सबको समान रूप से हमारे पास जो है समझा जाएगा, उनको समान रूप से हमारे पास कंसिडर किया जाएगा। That is article number 14। Article 15 क्या बोलता है कि पाँच ग्राउंड्स पे, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 15 क्या बोलता है कि पाँच ग्राउंड्स, पांच चीजों के बेसिस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन या पक्षपात नहीं होगा। वो फाइव ग्राउंड कौन कौन से हैं? रिलीजन, धर्म के आधार पर, रेस कि आप किस हमारे पास वंश से बिलोंग करते हैं, ठीक है, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ, आपका जन्म स्थान कहाँ है। इन पांच बेसिस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन, कोई पक्षपात नहीं किया जाएगा। अगर ऐसा कोई करता है तो उसके लिए सजा का प्रावधान भी रखा गया है। मान लीजिए स्टेट अगर ऐसा कुछ करती है तो जिसने भी गड़बड़ी की है उसको हमारे पास सजा जरूर मिलेगी। Equality of opportunity in public employment. अब देखिए, आप लोग सरकारी जॉब के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो पब्लिक इंप्लॉयमेंट में सबको इक्वालिटी मिलनी चाहिए। पब्लिक इंप्लॉयमेंट में जब भी कोई सरकारी नौकरी निकलेगी तो उसमें हमारे पास सबको बराबरी का मौका मिलना चाहिए। That is clearly mention in the article number 16 of the Indian constitution. जो रिजर्वेशन है वो इसके सब क्लॉजेस के तहत, आर्टिकल 16 के सब क्लॉजेस के तहत प्रोवाइड की जाती है। उसमें भी हमारे पास क्या कंसिडर किया गया कि कुछ, अ, हमारे पास ऐसे, अ, लोग हैं या कुछ ऐसे हमारे पास ग्रुप हैं जो पिछड़ गए हैं over the period of time और उनको हमें स्ट्रीमलाइन करना है, बराबर लेकर आना है। So that's why reservation provided. Uh, that is not the violation of article number 16, but as per article number 16 there must be equality of opportunity in the public employment. ठीक है, article number 17 deals with abolition of untouchability. So that means, uh, untouchability is abolished in all, in all forms, and that is also available against the individuals. What do you mean by that? That whatsoever open, article 17 का लिटरल मीनिंग क्या है, आसान शब्दों में मतलब क्या है? Whatsoever open to the general public, open for all. Whatsoever open for the general public, open for all. मान लीजिए अगर कोई करियाने की दुकान एक व्यक्ति के लिए खोली गई है तो किसी पर्टिकुलर समुदाय को वह सामान देने से अगर मना करता है तो ये अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस करना कंसिडर किया जाएगा, इसके लिए उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो ये उन कुछ चुनिंदा राइट्स में से एक है जो आपको स्टेट के साथ साथ इंडिविजुअल के खिलाफ भी मिले हुए हैं। तो there is a clear cut abolition of untouchability. Bharat में छुआछूत को खत्म कर दिया गया है। तो छुआछूत का मतलब वही है कि अगर कोई चीज, जैसे मान लीजिए अगर कोई किसी को मंदिर में उसकी जाति की वजह से जाने से मना करता है, रोकता है, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। लाइक अगर लाइक बसेस में, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में आप किसी को ये नहीं कह सकते कि आप पर्टिकुलर जाति से हो या पर्टिकुलर धर्म से हो तो आप इस बस में मत चढ़िए। तो ये सब क्या है, that is untouchability. इसको कंप्लीटली प्रोहिबिट कर दिया गया है गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। अगर कोई फिर भी इसको प्रैक्टिस करता है तो उसके खिलाफ सजा के प्रावधान रखे गए हैं। आगे चलते हैं हमारे पास स्टूडेंट, आगे हमारे पास आर्टिकल 18 क्या बोलता है, अबोलिशन ऑफ अनटचेबल, uh, टाइटल्स, कि कोई उपाधि, जैसे हमारे पास राजा महाराजा, ठीक है, कोई और हमारे पास उपाधि है जो पुराने टाइम में जमींदार, जागीरदार, ये सब उपाधियां आप यूज नहीं कर सकते अपने नाम के आगे। ऑफिशियली जो आपका नाम होगा वो नॉर्मल नाम ही होगा, आपके नाम के आगे ऐसी कोई उपाधि या टाइटल यूज नहीं किया जा सकता, except two things, that is military and एक तो मिलिट्री एंड और दूसरा academic title. What do you mean by that? अगर आप डॉक्टर हैं तो अपने आप नाम के आगे डीआर लगा सकते हैं, इंजीनियर हैं तो ईआर लगा सकते हैं, एडवोकेट है तो एडीवी लगा सकते हैं। ये क्या है? ये आपके एकेडमिक टाइटल्स हैं। मिलिट्री टाइटल में क्या होगा? अगर मेजर है तो मेजर लगा लो, ठीक है, कर्नल है तो आप कर्नल लगा सकते हैं, ठीक है, सूबेदार है तो आप सूबेदार लगा सकते हैं। तो ये सब क्या है? ये है मिलिट्री टाइटल। तो ये अलाउड है, गवर्नमेंट की तरफ से ये अलाउड है। लेकिन अगर मैं अपने नाम के सामने कुछ राजा महाराजा इत्यादि कुछ लगाना चाहूँ तो that's not allowed. Why? Because article 18 clearly prohibit that thing. So, uh, article 18 deals with the abolition of titles, which mean you not able to use any title. And this article also prohibits citizens of India from accepting any title from the foreign state. You're not supposed to get any title from the foreign state. Okay? चलिए जी, नेक्स्ट हमारे पास अगर हम बात करें article 19, very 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 important article, because press in India, जो हमारे पास प्रेस है, न्यूज़पेपर्स हैं, वो अपनी बात दूसरों के सामने कैसे रख पाते हैं? जस्ट बिकॉज ऑफ आर्टिकल 19। जो भारत में हमारे पास न्यूज़पेपर और हमारे पास न्यूज चैनल्स काम करते हैं वो आर्टिकल 19 के थ्रू ही काम कर पाते हैं, क्योंकि आर्टिकल 19 क्या बोलता है? 6 तरह के राइट देता है, 6 तरह के अधिकार देता है। Freedom of speech and expression, सबसे पहले आपको बोलने का अधिकार है, अपनी, अ, जो, अ, आपकी जो फील कर रहे हो उसको एक्सप्रेस करने का अधिकार भी है, लेकिन इसके चलते आप किसी को ठेस नहीं पहुंचा सकते। अगर आप किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाओगे, गाली गलौज करोगे, तो डिफेमेशन का केस बनता है। फिर to form association and, uh, regions and cooperative society आप बना सकते हो, ये दूसरा हमारे पास राइट है। फिर to assemble peacefully without arms, आप कहीं भी इकट्ठा हो सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि हथियार लेकर, आराम से शांतिपूर्ण तरीके से आप कहीं भी इकट्ठा हो सकते हो। आप भारत के किसी भी एरिया में मूव कर सकते हो, उसके लिए भी कोई मनाही नहीं है। हाँ, इसमें कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, जैसे कुछ जगहों पर आपको इनर लाइन परमिट लेकर जाना पड़ता है, ठीक है, आईएलपी का क्लॉज होता है। कुछ जगहों पर आपको परमिट लेके जाना पड़ता है भारत के अंदर भी, जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास क्रूशियल जगह होती है, तो वहां पर आपको आईएलपी के थ्रू ही जाना पड़ता है। आप भारत के किसी भी हिस्से में सेटल हो सकते हैं, लेकिन इसमें भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस है, जैसे अगर हम एचपी की बात करें, गोवा की बात करें, तो यहाँ पर आप जमीन नहीं खरीद सकते। ये क्यों किया गया है प्रावधान? ताकि जो हमारे पास यहाँ के लोग हैं उनके राइट्स को कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन दी जा सके। इसके अलावा to practice, uh, any profession and carry out and trade, तो ये जो 6 अधिकार हैं ये आपको मिले हैं हमारे पास किसके तहत? आर्टिकल 19 के तहत। तो आप याद रखिएगा आर्टिकल 19 में 6 तरह के अधिकारों के देने की बात की गई है, और भारत में जो प्रेस मीडिया काम करता है वो आर्टिकल 19 का यूज करके ही काम करता है।
नेक्स्ट हम बात करें आर्टिकल 20 की। तो देखिए बच्चे, आर्टिकल 20 क्या बोलता है? कन्विक्शन फॉर ऑफेंसेस। भाई जो हमारे पास जिनके ऊपर दोष लगे हैं, जो हमारे पास ऐसे हैं जो जिनको आ, हमारे पास ये प्रूव करना है कि वो अपराधी है, मतलब कि अभी प्रूफ नहीं हुआ, मतलब कि क्राइम करने के रिगार्डिंग उनके ऊपर चार्जेस लगे कि उन्होंने क्राइम किया है, तो उनको हमारे पास कुछ अधिकार दिए गए हैं कन्विक्शन ऑफ ऑफेंसेस, जिसमें तीन तरह के अधिकार होते हैं। एक्स पोस्ट फैक्टो लॉ कि आज के दिन आज का ही कानून चलेगा, डॉक्ट्रिन ऑफ डबल जियोपार्डी कि किसी एक व्यक्ति को एक क्राइम के लिए दो बार सजा नहीं दी जा सकती, तीसरा सेल्फ इंक्रिमिनेशन लॉ, किसी व्यक्ति को खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। तो आर्टिकल 20 वो आर्टिकल है जो हमारे पास इमरजेंसी के दौरान भी एक्टिव रहेगा, जो इमरजेंसी के दौरान भी हमारे पास एक्टिव रहेगा। फिर उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है आर्टिकल नंबर 21, जिसको हमारे पास सुप्रीम कोर्ट ने कहा है heart of the fundamental right, heart of the fundamental rights, मतलब कि जितने फंडामेंटल राइट्स हैं उनका दिल जो है वो आर्टिकल 21 है। ये किसने कहा है? सुप्रीम कोर्ट ने। तो protection of life and personal liberty, जो जीने का अधिकार है उसके बारे में बात करता है। तो यहां पर आप देखिएगा ये जो हमारे पास राइट है वो स्टेट के खिलाफ आपको मिला है, इंडिविजुअल्स के खिलाफ नहीं मिला। स्टेट की डेफिनेशन हम बात कर चुके हैं, आर्टिकल 12 में दी गई है, ठीक है। अब यहां पर आप देखिए कि आर्टिकल 21 को डिफाइन किया गया है, काफी बार सुप्रीम कोर्ट ने अलग-अलग जजमेंट दी जहां पर आर्टिकल 21 का स्कोप और ज्यादा इंक्रीज होता हुआ हमें दिखाई दिया। जैसे राइट टू प्राइवेसी, ये हमारे पास आर्टिकल 21 का ही हिस्सा कंसीडर किया जाएगा। Right to go abroad, right to social justice, right against handcuffing, protection of cultural heritage, right to pollution free water and air, right to health and medical aid, right to forgotten. तो ये सब जो डिसीजन है वो सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम लिए हैं और now they became the part of article number 21। So that's why article 21 is so much important that Supreme Court declared that article 21 is considered to be the heart of the fundamental rights. Okay, next is article 21A. So what article 21A states, so that is very important for you guys. Article 21A states that, uh, state shall provide free and compulsory education. State must ensure that there must be free and compulsory education for all the children in the age group of sixteen, uh, 6 to 14 year of age. So here the most important thing is to remember the age, that is 6 to 14 year of age. Okay, next the RTE Act, Right to Education Act, mandates that all private schools, there is another, another important thing that all private school to ensure 25% of their seats for the children from socially disadvantaged and economically backward section. So that means what? If, uh, there are 100 seats in the school, 25 seats must be reserved for the economically backward students. So ultimately they able to get some chance, okay, in the society. उनको भी कुछ आगे बढ़ने का मौका यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देगा। So article 21 is very, 21A is very, very, very important, and, uh, that the article, the article 21A You have to remember that added in the later stage. Okay, Article 21A is not from the starting, uh, uh, not uh, Article 21A uh, added through the eight, 86th Amendment. Do remember that 86th Amendment Act 2002. So that is very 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 important. Article 21A added through 86th Amendment in the year 2002. Okay, so Article 21A. Article 22, protection against arrest and detention. So that, uh, there is a procedure, uh, regarding the arrest of a person and detention that is clearly mentioned that if a person is arrested, ठीक है, अगर किसी व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है तो विद इन 24 आवर्स उसको मजिस्ट्रेट के सामने आपको पेश करना पड़ेगा। इसमें जो ट्रैवलिंग टाइम है that is not included. Okay, travelling time जो है वो एक्सक्लूडेड रहेगा। Okay, so that is Article 22 and Article 23 and 24. Okay, so prohibition of trafficking in human being, हाँ जी, एंड फोर्स लेबर। तो हमारे पास जो ह्यूमंस की खरीद फरोख्त होती है उसको बैन करने के लिए बात करता है article number 23। Article number 23 clearly prohibits that there is no trafficking in human beings and there is no forced labor. Okay, Article 24 talks about the rights of the children that prohibits children, uh, before the age of 14 to work in mines, factories and other hazardous places. ऐसी जगहें जहां पर हमारे पास खतरा बना रहता है, तो ऐसी जगहों पर बच्चों को काम करने से हमारे पास रोकने के लिए, काम करते प्रोटेक्शन के लिए बना है आर्टिकल नंबर 24। तो ये हमने अभी कुछ आर्टिकल डिस्कस किए हैं, अभी कुछ fundamental rights के कुछ और आर्टिकल रहते हैं जिनको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you students, God bless you all.